पूर्वी लद्दा की गलवान गाटी में रात की अंदेरे में चीनी सैनिकों ने भारत के सैनिकों के साथ धोके बाजी करके निशाना बना कर हमला किया इस जड़प में भारती सैना के एक करनल सहेथ 20 सैनिक शहीद हो गए हलाकि भारत स्योर से भी चीन को तगणा जवाब दिया गया जिसमें चीन के 43 सैनिक धेर होने की खबरे सामने आ रही है तो इस घटना के बास से पूरा भारत गुसे में है और चीन को खड़ा सबक सिखाने की मांग की जा रही है भारत चीन के बीच भारी तनाव के बावजूत कॉंग्रेस के पूरु अद्यक्ष राहूल गांदी पदानमंत्री नरेंदर मोदी पर चिपनी करने से बास नहीं आ रहे है उन्हों लग्दा की गलवान घाटी में चीनी सेनकों के साथ इंसक्ट अग्राव में 20 भारती जवानों के शहीद होने की प्रस्ट बूई में बदवार को सवाल किया है कि पदानमंत्री नरेंदर मोदी से मामले पर खामोश क्यों है रहुल गांदी ने ट्वीट करते होए लिखा के पदानमंत्री खामोश क्यों हैं वो चिपtał हुई क्यों हैं अब बहुत हो चुका है हमें जानने की जरूरत है कि क्या हुआ राहूल ने आगे लिखा कि हमारे सेनिकों की हरत्या करने के चीन की हिम्मत कैसे हुई हमारी फूमी पर कबजा करने के उनकी हिम्मत कैसे हुई इसके बाद फिर राहूल कांदीरी अपने ट्वीटर हैंडल से एक 27 सेकंड का वीडियो शेर किया है उसे भी आप सुन लीजिए दो दिन पहले हिंदुस्तान के 20 सेनिक शहीद होए उनको उनके परिवारों से चीना ते चाइना ने हिंदुस्तान की जमीन चीनिये हमारी जमीन हर्पी है प्रधान मंत्री जी आप चुप क्यों हैं आप कहां चुप गए हैं आप भाराईए पूरा देश हम सब आपके साथ खड़े हैं एक साथ खड़ा हुआ है आपके साथ देश भाराईए देश को सच्चाई बताईए दरिये मत राउल गांदी के सब वीडियो संदेश पर तरह तरह की प्रत्क्रिया भी सामने आ रही है एक ट्व्टर वज़र ने लिखा कि चीन जो भी अमाकत कर रहा है वो कॉंग्रेस और वांपंतियों के भरों से कर रहा है एक लिखा कि मैं भारती राजनीत से अन्रोथ करता हूँ कि वो सेना के लिए राजनीत ना करें क्योंकि सेना सरोश पर है एक उजर ने गांधी परवार पर तंज कस्यों लिखा कि कॉंग्रेसियों की बात सुनने के बाद मुझे भी लगने लगा है कि मोदी है इसी दिए बिबाद हो रहा है नेरुजी होते तो अनौशल लद्दाग दोनों देकर मामला रफा दफा कर देते एक ने लिखा कि चीन के राजदूस से चोरी चुपके से मिलने वाले सेना पर विश्वास नहीं रखते तो में एक मोदी सरकार पर हमला करने वाले राहूल गांधी के ट्वेट के बाद से ही सोशल मीडिया पर चाइनीज एमिस्टर टोप ट्रेंड कर रहा है यूजर्स कहने लगे हैं कि क्या राहूल गांधी चीनी राजदूस से मिलकर आये हैं या फिर आपका प्लान है दरसल साल 2017 में कॉंग्रेस के उपाध्यक्ष रहने के दोरान राहूल गांधी ने डोकला मिवाद के भी चीनी राजदूस से मुलाकात की थी अलागी जब ये ख़़वर सामने आई तो शुड़ात में कॉंग्रेस ने राहूल गांधी की चीनी राजदूस से मुलाकात की बाध से इंकार किया था कर दो कर दो